यदि आपके यहाँ धूप नहीं आती बालकनी में तो ये एक बेल ऐसी है जो बहुत अच्छी चलेगी। यदि आप नए हैं, बिगनर हैं, तब भी आप इस बेल को लगाएं। यदि आपको हैंगिंग प्लांटर लगाने का शौक़ है तब भी ये बेल आपके काम आएगी। इसका नाम है sweet potato wine. ये शकरकंद की बेल है, लेकिन ये ऑर्नामेंटल शकरकंद है। इसके नीचे शकरकंद जैसा बल्ब भी बनता है जो इसे साल दर साल चलाता है। यानी कि ये बेल अगर सूख भी जाए, आप काट दें तो उस कंद में से सीज़न आने पर फिर से बेल फूटेगी। आज मैं डिटेल में आपको बताऊंगी इसके बारे में। ये मैंने ड्रम में लगा रखी, सॉरी गमले में लगा रखी है और उस गमले को उस ड्रम में रख दिया है, तो ये क्यारी में क्रीपर की तरह फैल गई है। अगर इसको ज़मीन में लगा देंगे तो बहुत बड़ा आकार ले लेती है, मतलब पूरी दीवार पर भी चढ़ सकती है। अगर आपका उत्तरमुखी घर है और धूप नहीं आती है तो आप इस बेल को लगा सकते हैं। इसका propagation भी बताऊंगी, बहुत आसान है। देखिए बरसात में तो इसे बिल्कुल माफिक मौसम है, अभी लगा ही लीजिए आप। हर नोड पर से इसमें एरियल रूट निकल रही हैं। बस इसकी एक छोटी सी टहनी भी काट के लगा देंगे और आप इसको पत्ते से भी कट के लगती है, लेकिन उस पत्ते में डंठल चाहिए। सो वो मैं दोनों तरीके आपको बताऊंगी। सनलाइट कंडीशन मैंने बताई, मिट्टी वेल ड्रेन चाहिए और मिट्टी में थोड़ा खाद भी चाहिए। बाकी और बहुत केयर नहीं चाहिए होती है, मतलब हार्डी बेल है, बहुत आसानी से लग जाती है। और इसमें और कलर भी आते हैं, एक ग्रीन कलर की आती है, मैच करके लगाना चाहिए। जैसे मैंने पान के साथ इसको रखा है तो एक कंट्रास्ट कलर बनता है, ब्यूटी बनती है। यदि आप हैंगिंग बास्केट बना रहे हैं तो एक टहनी पर्पल की लगा दें, एक ग्रीन की लगा दें। सेम ऐसी ही ग्रीन कलर की भी आती है जो पहले मेरे पास हुआ करती थी, आज नहीं है। अभी तो बहुत सारी एरियल रूट्स आ रही हैं और वो इसलिए आ रही हैं क्योंकि अभी बरसात का मौसम चल रहा है और मैं कट करके इसकी कटिंग्स लगा रही हूँ। तो मैंने सोचा कि आपसे शेयर करती हूँ। तो एक पत्ता ले लें, लेकिन उसमें थोड़ा स्टेम लगा रहना चाहिए, नोड एरिया उस पत्ते के साथ आना चाहिए। ये एक तरीका है, दूसरा तरीका भी बताऊंगी। मिट्टी आप गार्डन की सॉइल ले लें, कटिंग के समय थोड़ी सैंडी सॉइल रहे तो बहुत अच्छा है, और अगर सिर्फ कटिंग लगा रहे हैं तो खाली रेत में भी लगा सकते हैं। पर मैं डायरेक्ट ये हैंगिंग बास्केट तैयार कर रही हूँ तो मैं इसे रीपॉट नहीं करूँगी, डायरेक्ट लगा दे रही हूँ। देखिए सब में अच्छी रूट्स हैं, मुझे पता है कि एक अच्छी हैंगिंग बास्केट बन जाएगी। अगर हैंगिंग बास्केट बनाना है तो इस तरीके से लगाएं, बहुत अच्छे रिजल्ट आएंगे।
ये एक पत्ता जो लगा रहे हैं ये तो जीवित रहेगा ही, बाकी जहाँ से एरियल रूट हैं वहाँ से एक नया अंकुर भी निकलेगा। इस तरह आप एक एक डेढ़ डेढ़ इंच के अंदाज पे पत्ते लगाते जाएं, बहुत घने भी नहीं लगाएं, बहुत दूर भी नहीं लगाएं। अब इस तरह से बीच में जगह खाली रही जा रही है तो हम उसे भी फिल करेंगे। देखिए आप, तो हमने इसमें जो डंडी ली है देखिए उसमें दो पत्ते हैं, ये एक ली है, इसमें तो दो नोड हैं जिसमें रूट्स आ रहे हैं, और ये एक और ली है तो इसमें भी एक नोड है। तो ऐसे कुल मिला के बीच में दो पत्ते लगा दिए हमने और बाकी पत्ते चारों तरफ। थोड़ा पानी डाल दिया अभी और बस ये आठ से दस दिन में लग जाएगी। बहुत जल्दी रूट्स आती हैं, बहुत आसानी से लगने वाला पौधा है। और अभी तो बरसात का मौसम है तो इस मौसम में तो बहुत आसानी से ये लग जाता है। अब मैं दूसरा तरीका भी आपको बताऊंगी, उससे भी आप लगा सकते हैं, और वो है आप इसकी एक छोटी सी ब्रांच लेकर। देखिए मेरा ये मनी प्लांट का हैंगिंग प्लांटर है, मैं आपको इसी में लगा के बता दे रही हूँ, आप पूरे अलग एक प्लांटर में लगा लीजिए। तो बस तीन से चार इंच की एक छोटी सी कटिंग ली, उसमें नोड एरिया होना चाहिए जहाँ ये रूट्स हैं, देखो एरियल रूट्स हैं। बरसात है अभी तो एरियल रूट्स मिल रही हैं, बरसात नहीं होगी तो केवल नोड एरिया रहेगा, एरियल रूट्स नहीं मिलेंगी। इसीलिए मैं कह रही हूँ कि बरसात में आप इसे लगा सकते हैं, क्यारी में भी लगा सकते हैं। अगर पूरी क्यारी कवर करनी हो तो ये बहुत ब्यूटीफुल लुक देती है। और अगर धूप नहीं है तो ये देखिए मैंने ये टुकड़ा भी रख दिया, यहाँ से भी आसानी से लग जाएगी। और हाँ, इसे आप मनी प्लांट की तरह पानी में भी डाल देंगे तो इसमें रूट्स आ जाएंगी, बाद में आप उसे क्यारी में शिफ्ट कर सकते हैं। तो बहुत आसानी से ये लग जाती है, पत्ते से भी, अंकुर से भी और पानी में भी। तो क्या आपने पहले कभी लगाई है? अगर लगाई है तो कमेंट करके बताइए आपका क्या एक्सपीरियंस रहा। और अगर नहीं लगाई है तो अब आप लगाइए जिस तरह से कि मैंने लगाई है। ऑर्नामेंटल प्लांट्स में बिगिनर्स के लिए इससे अच्छा कोई पौधा नहीं है। और जो जगह जगह हम बहुत सारे पौधे हैंग करते हैं उसमें आप हर गमले में एक इसकी एक डंडी डाल देंगे तो बहुत ही ब्यूटीफुल, बहुत ही ब्यूटीफुल लगती है ये। तो कैसा लगा ये वीडियो वो भी कमेंट करके बताइए, और ज़रा भी अच्छा लगा हो तो फिर मुझे लाइक कर लीजिए, शेयर कर लीजिए, सब्सक्राइब तो मुझे कर ही लीजिए। हम मिलते हैं फिर अगले।